नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से आप सभी लोगों के अपनी YouTube channel extra tips classes पर। काफ़ी बड़ी अपडेट सामने निकल करके आ रही है। उत्तर प्रदेश की भर्तियों में बहुत बड़ा बदलाव जो है वो देखने को मिल रहा है। जैसा कि मैंने आप लोगों को सुबह की वीडियो में भी बताया था कि ग्रुप सी के जितने भी अब पद हैं उन तमाम पदों पे अगर आपने ट्रिपल सी का डिप्लोमा नहीं किया है तो आप उनमें आवेदन नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर बहुत बड़ी अपडेट जो है सामने निकल करके आ रही है। उत्तर प्रदेश की समूह गा की भर्तियों में अब ट्रिपल सी अनिवार्य कर दिया गया है और इसकी वजह से तमाम ऐसे कैंडिडेट्स को निराशा देखने को मिलेगी जिनने ट्रिपल सी नहीं किया है, तो वो लोग आने वाले समय में जो भी वैकेंसी आएगी ग्रुप सी की उसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो चलिए फाइनली हम लोग तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने ऑलरेडी इस खबर को अपने चैनल पे अपडेट किया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हो आप लोग लिखा भी हुआ है कि समूह गा के सभी पदों के लिए ट्रिपल सी अनिवार्य। ठीक है, क्या है पूरा मामला इस वीडियो में पूरा आप लोगों को बताऊंगा, तो वीडियो को प्लीज़ अंत तक जरूर देखिएगा। एक बहुत ही महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन इन तमाम कैंडिडेट्स के लिए जो कि लेखपाल भर्ती 2020 की प्रिपरेशन कर रहे हैं और ख़ास तौर पर जीएस को और gramin parvesh को लेकर के अक्सर चिंतित रहते हैं कि आखिरकार इसके लिए तैयारी कहाँ से करें। तो बेटा जीएस के लिए तो मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि जीएस के लिए अगर आप हमारे एक हज़ार क्वेश्चनों को कर लेते हो जो कि मोस्टली रिपीटेड क्वेश्चन है यूपी ट्रिपल एस सी के, ठीक है, वो भी आप लोगों को वन लाइनर फॉर्मेट में प्रोवाइड कराए गए हैं। और इस तरीके के क्वेश्चन आज तक मार्केट में कोई किताब नहीं है जो आप लोगों को वन लाइनर फॉर्मेट में इस तरीके के क्वेश्चन प्रोवाइड कराए हो किसी में भी, ठीक है। पूरे मार्केट में ट्राई कर लेना, आप लोगों को किताब नहीं मिलेगा। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पर जा कर के आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। और हम दावे के साथ कहते हैं कि अगर आप लोग इन तमाम क्वेश्चनों को याद कर लेते हो अच्छी तरीके से तो आने वाले किसी भी परीक्षा में, खासतौर पे यूपी ट्रिपल एस सी की हम बात कर रहे हैं, उसमें आप लोग जीएस की अगर हम बात करें तो कम से कम 80% क्वेश्चनों को ईजिली हल कर पाओगे। और इसके अलावा gramin parvesh के लिए भी हमारे संपूर्ण नोट्स उपलब्ध हैं, उसके लिए भी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। एक हज़ार से ज़्यादा एम सी क्यूज़ विद थ्योरी के आप लोगों को मिल जाएंगे सारे के सारे क्वेश्चन। और इनमें तमाम वो क्वेश्चन भी शामिल हैं जो कि पड़ोसी राज्यों में लेखपाल या पटवारी की परीक्षा में gramin parvesh से संबंधित पूछे गए थे। तो वो तमाम प्रश्नों के लिए आप लोगों को अलग-अलग से किताब खरीदने की ज़रूरत नहीं है। ये संपूर्ण नोट्स हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर के आप इनको डाउनलोड कर सकते हो। चलिए फाइनली मुद्दे पे आते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जिनने ऑलरेडी इस न्यूज़ को कवर किया हुआ है। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि अब जो भी पद आएंगे समूह गा के, उन पे अगर आप लोगों ने ट्रिपल से किया हुआ है तो आप इनमें आवेदन कर पाओगे, अन्यथा नहीं आवेदन कर पाओगे। देखो इसका सबसे बड़ी आ, वो आ, आज की झलक मैं दिखा देता हूँ। आज से ही ये लगभग लागू मान ही लो आप लोग। क्यों? क्योंकि आज आपको मालूम हुआ है कृषि विभाग के समूह गा में लगभग ढाई हज़ार वैकेंसी आई है, ठीक है। उनमें से अगर हम बात करें समूह गा के पदों की, तो यहाँ पे ऑलरेडी समूह गा के पदों के लिए आप लोग देख सकते हो, ये आप लोगों के जो हैं वो कनिष्ठ सहायक और कनिष्ठ सहायक, ठीक है, जिला स्तरीय और मुख्यालय स्तर के हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग कि यहाँ पे इंटरमीडिएट वाली, ठीक है, बारहवीं वाली जो हैं ये समूह गा की, तो इसके लिए आप लोगों को ट्रिपल सी सर्टिफिकेट इंटरमीडिएट के साथ में अनिवार्य है। तो यहाँ पे बहुत ही ज़रूरी हो गया है कि अब अगर आप लोगों ने ट्रिपल सी नहीं किया है तो बेटा अभी टाइम है, अभी आप लोग कर लो, क्योंकि आने वाले समय में आप लोग देखोगे कि हर एक समूह गा की वैकेंसी के लिए ट्रिपल सी अनिवार्य कर दिया गया है, ठीक है। तो मैंने सुबह ही आप लोगों को बता दिया था कि लेखपाल भर्ती के लिए मैंने बताया था आप लोगों को कि आने वाले लेखपाल की जो परीक्षा होगी उसमें आप लोगों को ट्रिपल सी की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो आप लोग लेखपाल भर्ती के लिए कंप्यूटर ज्ञान जरूरी। देखिए एक तरफ सरकार ये कहती है कंप्यूटर ज्ञान जरूरी, ये बात तो समझ आती, बट ये बात आ, कुछ हद तक मुझे समझ नहीं आती, शायद आप लोग भी इससे सेटिस्फाई हो गए कि जो कंप्यूटर ज्ञान की बात की जा रही है, क्या ट्रिपल सी सर्टिफिकेट होगा तभी ये माना जाए कि कंप्यूटर ज्ञान है, अगर ट्रिपल सी सर्टिफिकेट नहीं है तो क्या कंप्यूटर ज्ञान नहीं है? मुझे तो लगता है कि इसके लिए एक अलग से परीक्षा या फिर एक टेस्ट करा लेना चाहिए छोटा सा कंप्यूटर पे, किसको कंप्यूटर चलाना आता है या नहीं आता। देखिए क्योंकि आप लोगों को पता है कि विभागों में एक दो सॉफ्टवेयर पर ही काम होता है, वो भी डाटा एंट्री का काम होता है, और ये डाटा एंट्री का काम हम लोग अपने एंड्रॉयड मोबाइल से ही बहुत ज़्यादा करते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल होता है, बट यहाँ पे जो शर्तें सरकार की तरफ से रखी गई हैं भाई ट्रिपल सी अनिवार्य है, तो ये बात समझ नहीं आती है कि ट्रिपल सी अनिवार्य है, ठीक है, बट जिन कैंडिडेट्स को कंप्यूटर के अच्छी तरीके से नॉलेज है, ठीक है, जिनके पास में ट्रिपल सी से भी अप अप लेवल की जो डिग्री है, but triple C certificate by chance लेंगे तो क्या वो आवेदन नहीं कर पाएंगे? आप लोगों को क्या लगता है कि ट्रिपल सी सर्टिफिकेट हो तभी आवेदन करवाना आ, सरकार ने जो ये नया रूल रखा हुआ है सही है या कितना गलत है, ठीक है। तो आप लोग भी अपनी राय दीजिएगा। देखिए वैसे तो अभी की बात पे करें कि ट्रिपल सी मस्ट है, तो बेटे जिनके पास में ट्रिपल सी नहीं है ट्रिपल सी कर लो, क्योंकि अभी बहुत सारी ऐसी वैकेंसियां हैं जिनमें आने में थोड़ा सा वक्त है, ठीक है। तो तब तक आप लोगों का ट्रिपल सी का एग्ज़ाम हो जाएगा। मैं तो कहूँगा कि जिनके पास ट्रिपल सी नहीं है तो वो एक दो दिन में ट्रिपल सी के लिए ऑनलाइन आवेदन कर दीजिए, क्योंकि अब ट्रिपल सी के एग्ज़ाम जो है वो समय पर होने लगे हैं, तो समय रहते आपका रिजल्ट आ जाएगा, तो आप लोगों के लिए अच्छी बात है, वरना बेटा दिक्कत हो जाएगी काफ़ी, क्योंकि बहुत सारी ऐसी वैकेंसियाँ हैं ग्रुप सी की जिनमें ट्रिपल सी अनिवार्य है। अब तो वैसे भी सभी पदों के लिए ग्रुप सी के लिए ट्रिपल सी अनिवार्य कर दिया गया। तो आप लोग क्या सोचते हैं इसके बारे में, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। इसके अलावा आप लोग किसी भी तरीके की शिकायत है या फिर कुछ भी पूछना चाहते हो मुझसे ट्रिपल सी के बारे में, तो आप मुझे मेरे इस नंबर पर पूछ सकते हो, चौरानवे छप्पन अट्ठानवे दस सत्तानवे। बस बेटा व्हाट्सएप करिएगा, कॉल मत करिएगा, क्योंकि कॉल मैं उठा नहीं पाता हूँ, ठीक है। तो अब मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। आई होप वीडियो थोड़ी बहुत आप लोगों को अच्छी लगी होगी। चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.